नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसे कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 20 दिसंबर 2023 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करते हैं शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। तो देख सकते हैं शाम की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। विधानसभा शीत सत्र सीएम सुक्खू बोले, केंद्र को 9,900 करोड़ का मेमोरेंडम ऑफ लॉस दिया, प्रदेश को सिर्फ तीन सौ सत्तानवे करोड़ मिले। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि 633 करोड़ रुपए केंद्र से आने की बात की जा रही है। भारत सरकार को 9,900 करोड़ का मेमोरेंडम ऑफ लॉस दिया गया। केंद्रीय नियमों के अनुसार कम से कम 1,605 करोड़ रुपए मिलने चाहिए थे। इसमें से भी 216 करोड़ रुपए पहले से ही दिए गए थे। तीन सौ सत्तानवे करोड़ रुपए भी की धनराशि ही केंद्र से आई है। हिमाचल न्यूज़ साढ़े पाँच घंटों में कालका से शिमला पहुंचा तीन बोगी वाला ट्रेन सेट, ट्रायल सफल। बुधवार को कोच निर्माता कंपनी और रेलवे बोर्ड की टीम ने शिमला की चढ़ाई में ट्रेन सेट को चलाया और खामियों का पता लगाया गया। कालका से सुबह आठ पाँच बजे ट्रेन सेट शिमला के लिए रवाना हुआ। HP assembly winter session, Mukesh Agnihotri बोले, हिमकेयर योजना को बंद करने का सरकार का कोई विचार नहीं। हिमाचल प्रदेश में हिमकेयर योजना को बंद करने का सरकार का कोई विचार नहीं है। योजना के तहत देनदारी को लेकर सरकार प्रतिबद्ध है। चरणबद्ध तरीके से जल्द हिमकेयर योजना की देनदारी का भुगतान सरकार की ओर से किया जाएगा। हिमाचल टूरिज्म पहाड़ों में नवविवाहित जोड़े मनाएंगे नया साल, पचास फीसदी कमरे करवाए बुक। जयराम ठाकुर कंगना मंडी से चुनाव लड़ेंगी या नहीं, शीर्ष नेतृत्व करेगा तय। जयराम ठाकुर ने संक्षिप्त बातचीत में अभिनेत्री कंगना रनौत के मंडी से चुनाव लड़ने के कयासों पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि चुनाव लड़ने की इच्छा कोई भी जता सकता है। हिमाचल विधानसभा के बाहर टोकरियों में गोबर लेकर पहुंचे भाजपा के विधायक, सरकार से पूछा कब खरीदोगे। नेरवा में आग की भेंट चढ़ा दो मंजिला मकान, घटना के वक्त घर के अंदर मौजूद थे दो मासूम। तस्वीरें आप देख सकते हैं। जे I T आठ सौ सतारह के अभ्यर्थियों ने सरकार से इकतीस मार्च 2024 से पहले भर्ती करने की उठाई मांग। तस्वीरें आप देख सकते हैं। चार साल से ये अभ्यर्थी जो है वो नियुक्ति का इंतजार कर रहे हैं। डिप्टी सीएम को चुनौती देने वाली याचिका बीजेपी विधायकों ने ली वापस, सीपीएस मामले में सुनवाई दो जनवरी को। तो दोस्तों ये थी हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की सभी टॉप टेन ताज़ा खबरें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।